इस विडियो हम आज देखेंगे फ्रांसिस ट्रवाइन के बारे में जो कि एक्जाम के पॉइंट पर उसे बहुत इंपॉटेंट है और फ्रांसिस ट्रवाइन जो है दो लग दस सालों में ये पांच बार पूछा गया है आए देखते हैं किस किस जीरें पूछा गया है दो हजार आट में पूछा गया था उसके बाद 2010 में और फिर 2012 में और फिर 2014 में और फिर 2015 में उसके बाद से अभी थक नहीं पूछा गया है 2008 के बाष संसाल का गैप हुआ है 9 में नहीं पूछ HA जाने के सब्सक्राइब डिया है कि 2019 में बहुत स्पेसे और सकति कुछू एक अट देखते हैं कौन गों से टॉपिक है कि पिछली बार पूछ घाया बर्यूब फिर 2009 में फिर 2010 फिर बीत डोढन पूछा गया उप हैं पूछा गया हैं camera गया हैं बहुत और यह में सब्धाइं पूछा गया फिर दो हुझा पंद्रें फ्रैंस ट्रॉयन पूछा गया है तो हो सकता है 2019 में फ्रांसिस ट्रवाइन या फिर आपका कैपलान ट्रॉइन पूछे जाने की समभावना है तो हम लोग इस वीडियो में फ्रांसिस ट्रॉइन को कवर करेंगे और नेक्स वीडियो में के अपलान ट्रॉइन उसके नेक्स वीडियो में पेंटल वी ट्रॉइन को भी कवर कर लेंगे ताकि एक्जाम में कोई भी कोसुन हमारा छुटे नहीं आई पूरा उसके बारे में explain करेंगे A to Z, कुछ भी छोड़ना नहीं है, अगर दो नमबर या ती नमबर में आता था, तो simply figure बना करके, उसका introduction लिग करके, खतम करेंगे, बहुत ज़ाथा, समय देने की जरूरत नहीं होते हैं, आई शुरू करते हैं, फ्रांसिस टरवाइन के बार हम जानते हैं, यह इंपॉर्टेंट है, इसे पर आपको नमबर मिला के हैं, फ्रांसिस टरवाइन, एक मिस्सित प्रवाव प्रत्किलिया टरवाइन है, यानि मिक्स फ्लो रेक्षन टरवाइन है, इसमें दाब पर पानी, अर्णर की परधी पर, तरी जरुक मलुक की रेडाली पर वेस करता है प्रेसरs के साथ प regimes प्रवेस्ट करता है और केंदर पर अच्छी ढंग से बाहर निकलता और ठरवान सभानल पानी प् điकими थिर्स पर मतलब की मेडियुम हेड पर गाम कटता है मेडियुम कितना होता है पाने के मद्सिस पर काम करती है मद्सिस पर मेडियम हेट कितना है पचीस मीटर से धाइसों मीटर तक के हेट पर यह काम करती है देखिए फिकर में बस समझ देजिए रेडियल प्रविस्ट करने के मतलब है कि यह जो है यह इसका जो है केसिंग है वहां पर जो है रेडियल मतल रिजिता प्रविष्क करी किंदर से होकर के अच्छी एक्सिस की तरव से बाहर निकल जाती है इसका वाटर यह बताया गया है इंट्टॉडेक्शन में तो इंट्रेक्शन अच्छे स्टैयर कर लिजिए क्योंकि पहले इंट्डॉडेक्शन पढ़ जाता उसका फिगर दिखा जानते हैं इसके बारे में पैनी स्टाक से पानी जला से पहुंचा जाता है पैने स्टाक क्या होता है एक पाइप होती है जिसके द्वारा पानी मारे बान्य पर ग्रता है तक तो व्द राता हम य덮ोई लाणे के लिए जो पाइप के वीगे उसे को बनते हैं पैनी स्टॉक पानी के लुधा यहां रखा गया है इस आ औरन की काड़ फल पानी के परविश्व में अधिक्टम होता है सर्पिल का मतलब यह होता है कि जहां पानी इन करेगा उसका जो क्रावस स्रिक्षिन एरिया काड़ जादा होगा फिर द्र तर अधिक्तम होता है और परवाह की दिशा में धीर धीर कम होता काञी है यह सा कैसिंग उसको बना जाता है कि पपिर मोटा होता है कि दिदें पतला होता है इस इस वाज defека कम होता जाता है इस आउरण न में एस और चारों ओर से बढ़ाएं जो अगरfaced करता है वह बंद होता है किसींगे अंदर यह और वह फिलकों से ऻो जाँ Etienne १ं ंदर गाइट लहज़ा क्यों हें बarner के ते जूवाताहा पानी निकलाता ठीक है यही है देखिए गाइड फलको का काम पानी को अधर के परदी पर सरल रूप से परविश्च कराना है एक गाइड फलक लगा होता है जो की स्थिर होता है केसिंग के साथ और उसका काम होता है कि गाइड को उसको जलको जो आ रहा है उसको रणर पर पहुंचाना होता है को Canon से फानिन निकास अच्छी होता है जो न rate से निकलता है वहां देहरे हैं अच्छी होتा में लगिए चा तरफ से कि तरफ से निज़कर निचे आyyah और वह साफ्ट टूब में जाता है और वह ड्राफ टूब में जाता है यह इसको बोलते हैं ड्राफ टूब यह लगा हुआ है इसको बोलते हैं ड्राफ टूब पानी फिर वहां से निकल के ड्राफ टूब में आ जाता है और और यहां से टेलरेस में भेज दिया जाता है टेलर पानी बहता है उसका बिलॉख जीरु रगबग होता है और इस पानी में आके यह मिल जाता फिर पानी बाहर जाता इस नीचे वाले पानी को भी बोलते हैं तेलरेस ठीक है आगे जानते हैं इस ट्रबाई में दाब पर पाने आधी में पूरा भर कर बाता है मलब कि तो पानी आता है दाब के साथ आता है प्रेसर के साथ आता है और आवरण में जो केसिंग होती है उसमें पूरा भर कर बाता है ऐसा नहीं को आदा खाली हो दिद्रिवारा ऐसा पूरा भर कर बाता है जब प्रवाहित होती है तो इसकी दाब उर्जा जब परवाहित होता है। होती आती है और गति दूजा बढ़ती आती है दाव के साथ तो परवेस करता है लेकिन उसका केसिंग ऐसा बना हुआ है कि उसकी दाव बूजा कम होती जाती है और कानेटिक एनरजी बढ़ती जाती है आनिकि जो प्रेसर एनरजी होता है वो कानेटिक एनरजी में चेंज होता जाता है प्रेसर दाव उज्जा कम होती है कानेटिक उज्जा उसकी बढ़ती जाती है ठीक है आगए आनते हैं क्या है रणर फलकों की विश्य साक्रिति के कारण फलकों के परवेश तथा निकास के बिच दावांतर स्थापित हो जाता है पहले गुषता है पानी इंटर करता है प्रेसर बहुत जदा होता है उसका दाव के बीछ समय क्या हो गया अनतर हो जाता इसके के अनतर के ओर फलकों पर बल लगता सप्राइब करता है लगता है अपनी आपने उद्वारुदोयमे रखते हैर to apply City को खर्प्र से आंगो फूरा औरम नावस्थ नियुक्र में रख्ते हैं कि जुक्त to कर्या करते समय पाने से पुरा भरा रहना आदर रखते हैं कि त्रोड़ाइन को किरा करते समय पानी से पूरा भरा रहना आवस्थक है तब छलेगा तो फिर नहीं चलेगा इस अिसलिए ड्राफ्ट्यूब को भी टेलरेस में जल्ष के अंदर डूबव रखते हैं योकि पूरा भर के उसमें कहीं से भी एर नहीं आना चाहिए इसी विशुकर ड्राफ्ट्यूब नीचे वहादा उसको पानी में टूबव तो नीचे से भी एर ना आए ठीक है छोटे आकार के धलबा लोहे के तो था बड़े आकार के धलबा इसपाद के बनाया जाता है जो छोटे आकार के धलबा बना जाएंगे धलबा लोहे के और बड़े आकार के बनाया जाएंगे धलबा इसपाद गुना जाता है और सकता पढ़ने पर कासे में कोई ब्रॉ हम्सक्राइब कि जा सकती है और इस्ट रवाइन के दस्ता मेलवज एफिसियंसी की बात करें तो लगवा 88 परसेंट थक इसकी इफिस्यंसी होती है इंक्राइर कर लएन कि बहुत इंप्रॉटेंट जो कि हमारे एक्जाम के पॉइंट वीव से बहुत इंपॉटेंट है इसको इदम तयार कर लिजेगा और इस जो यह नोट्स है अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो फेस्बूक पेज डिप्लोमा ओलेंग क्लासेश पर जागर के पेज को लाइक करके वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप फ्रांसिस टर्वाइन आपको अच्छे से समझ में आया आपको यह कितना इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के लिए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ओके ठाइंक्यू मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्ट वीडियो में